Okay so here's the deal मैं पिछले 10 सालों से आईफोन्स यूज कर रहा हूँ। पहले मेरे पास था आईफोन 3GS, फिर मैंने आईफोन 5s पर स्विच कर लिया और पिछले चार साल से 2017 से लेकर 2021 की स्टार्टिंग तक मैं यूज कर रहा था एक iPhone 6। I know pretty outdated but finally मैंने डिसाइड किया अपग्रेड करने पर एंड मैंने अपग्रेड किया है एक OnePlus 7T के ऊपर। क्या ऐसे फैक्टर्स थे जिन्होंने मुझे मजबूर कर दिया एक iOS इकोसिस्टम को तोड़कर एंड्रॉइड की तरफ शिफ्ट करने पे एंड स्पेसिफिकली OnePlus 7T के ऊपर। बात करते हैं इन सभी चीजों के बारे में इस वीडियो में। इस फोन को यूज करते करते मुझे एक महीना हो चुका है एंड इस वीडियो के अंदर मैं मेजरली चार चीजें आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। सबसे पहले तो ये कि मैंने इतने सालों से आईफोन यूज करने के बावजूद भी एक एंड्रॉइड और स्पेसिफिकली OnePlus 7T के ऊपर क्यों शिफ्ट किया, क्यों मैंने आईफोन 6 के बाद आईफोन 11 या आईफोन 12 के ऊपर शिफ्ट नहीं किया। दूसरी चीज ये कि ये मुझे कहां से और कितने का मिला, ये बहुत जूसी पार्ट है तो इस पार्ट को स्किप मत करना। तीसरी चीज इसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा एंड चौथी चीज हम इसके ऊपर तीन हैवी गेम्स चलाकर देखेंगे एंड इसकी परफॉर्मेंस चेकआउट करेंगे, क्योंकि मैंने इसको अपने gaming channel के ऊपर भी काफी सारा कंटेंट क्रिएट करने के लिए लिया है। तो अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ऑलमोस्ट 10 साल से आईफोन यूज करने के बाद मैंने इस वाले फोन पर क्यों शिफ्ट किया। तो इसके पीछे ना काफी सिंपल से दो रीजन हैं। एक तो ये कि मैं काफी टाइम से आईफोन यूज कर करके बोर हो चुका था, इसलिए मुझे एक अच्छा केपेबल ANDROID Phone चाहिए था जिसको मैं अपने प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज कर सकूं एंड देख सकूं कि एंड्रॉइड को डे टू डे लाइफ में यूज करने का क्या मजा है 2021 में। अब आते हैं जूसी पार्ट की तरफ कि मैंने OnePlus 7T कहां से और कितने का लिया। एंड स्पेसिफिकली सबसे पहले बता दूं कि OnePlus 7T ही क्यों। बेसिकली OnePlus 8 सीरीज जो है उसमें आप दो फोन्स खरीद सकते हो अमेज़न से, OnePlus 8 Pro और OnePlus 8T। वो मेरे बजट से थोड़ा सा बाहर थे एंड शायद यही रीजन है कि मैंने एक नया आईफोन भी नहीं लिया लाइक आईफोन 11 या 12, क्योंकि मेरे लिए अभी जो फोन्स का स्वीट स्पॉट बना हुआ पैसे खर्चने का वो है समवेयर अराउंड 30,000। सो इसीलिए मैं फिर गया अपने बिलवेड OLX के ऊपर एंड वहां पर काफी सारी डील सर्च करने के बाद, कुछ अच्छी कुछ बुरी डील्स देखने के बाद मैं OnePlus 7 Pro McLaren edition की एक डील पर आया जो मुझे उस वक्त मिल रहा था 36,000 रुपीज का। बट जब मैंने उस डील की डिटेल्स पढ़ी तो वहां पर एक वर्ड लिखा हुआ था आई एक्सक्लूसिव 10 ऑन 10, जैसे कि किसी ने उसको रेटिंग दे रखी हो। एंड then मैंने जब उस यूजर पे क्लिक किया तो उस यूजर के काफी सारे फोन्स और लैपटॉप्स जो कि काफी अच्छी मिंट कंडीशन में थे, ऐसा वो दावा कर रहा था यूजर, वहां पर मुझे दिखे। एंड वहां से मुझे मिलता है एक नंबर जो कि है मिस्टर ईशान का। एंड मिस्टर ईशान से मैं कांटेक्ट में आया and I got to know कि वो अपने घर से ही दिल्ली के अंदर अपने घर से ही काफ़ी अच्छे मिंट कंडीशन डिवाइसेस सेल करते हैं, सेकेंड हैंड डिवाइसेस होते हैं वो। एंड then उनसे पर्सनली कॉन्टैक्ट करने के बाद मुझे पता चला कि उनके पास वन प्लस के अंदर वन प्लस नॉर्ड था, वन प्लस सेवन प्रो था और OnePlus 7T था। एंड ये मुझे पड़ा है सिर्फ और सिर्फ 25,000 रुपीज़ का।
एंड ऑब्वियसली ये काफ़ी अच्छा डील प्राइस है इस फ़ोन के लिए। अगर आप OnePlus 7 के डिवाइसेस को सेकंड हैंड मार्केट में सर्च करने जाओगे तो आपको काफ़ी हाई वैल्यू मिलती है। So seriously I exclusive Delhi से ईशान भैया को huge shout out and thank you so much कि इतनी अच्छी डील मेरे लिए अरेंज करवा दी। एंड अगर आप लोगों को भी कुछ भी परचेज करना हो तो इनकी वेबसाइट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आप लोगों को। अगेन नॉट स्पॉन्सर्ड, बट क्योंकि मुझे काफ़ी अच्छी सर्विस लगी इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट। और अगर मैं फ़ोन की कंडीशन की बात करूं तो एक भी, मतलब लिटरली एक भी माइक्रो स्क्रैच तक नहीं है। And shout out to capes india as well, जिन्होंने मुझे ये स्किन चेकआउट करने के लिए भेजी मेरे OnePlus 7T की। एक्चुअली हमारी बात चल रही थी कुछ वीडियो पर काम करने की and then they got to know कि मैंने एक नया फ़ोन लिया है, तो उन्होंने कहा कि हम इसकी स्किन्स भेजें आपको चेकआउट करने के लिए, आप अपनी ऑडियंस से जरूर शेयर करना अपना एक्सपीरियंस। मैंने कहा वाई नॉट. सो उन्होंने मुझे दो स्किन्स भेजी हैं, बहुत अच्छी अमेजिंग क्वालिटी स्किन्स हैं, काफ़ी हैवी क्वालिटी विनाइल है ये। एंड capes india ने मुझे डुअल शॉक 4 की स्किन्स भी भेजी हैं, जिनको चढ़ाते हुए मैं Instagram के ऊपर एक रील पोस्ट करूंगा, तो मुझे Instagram पर भी फॉलो कर लेना एट IAMTECHKHURANA, यहाँ पर आ रही होंगी मेरे हैंडल की स्पेलिंग्स। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसकी अनबॉक्सिंग, क्योंकि ऑब्वियसली जिस तरीके से मुझे मिला था एंड जो एक्सपीरियंस मुझे हुआ था I want कि मैं आप लोगों को भी दिखाऊं। एंड उसके बाद हम देखेंगे इसकी कुछ gaming performance, so stay tuned. Okay, so ये रहा OnePlus 7T का बॉक्स जो मुझे आई एक्सक्लूसिव दिल्ली से मिला था। ठीक ऐसी ही कंडीशन में आया था। ऊपर यहाँ पर मेरे ख्याल से उन्होंने अपनी कुछ नोट्स बनाने के लिए या अपनी पहचान के लिए बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ था ये 7T। एंड इसको अब हम ओपन कर लेते हैं। सो, इसी तरीके से मुझे यहाँ पर केस रखा हुआ मिला था सबसे पहले, जो कि आप देख सकते हो थोड़ा सा पेल हो चुका है, येलो हो चुका है कलर में, बट मुझे ये काफ़ी डिसेंट क्वालिटी का केस लगा। इसको रखते हैं साइड पे एंड देन उसके बाद कुछ पेपर वर्क है। ओके, ये स्टिकर्स भी होते हैं कुछ OnePlus के। This is how it is, invitation letter. तो इन सब चीज़ों को भी रख देते हैं साइड में। एंड मुझे जो है बिल नहीं मिला, इसका मतलब कि फिजिकल फॉर्मेट में मुझे बिल नहीं मिला है। ऑल्दो मुझे ईशान भैया ने फोटो भेज दी थी बिल की, बट फिजिकल फॉर्मेट में मेरे पास बिल नहीं है इसका। तो ये भी आप उनसे ही पूछ लेना, अगर जिस भी डिवाइस का बिल अवेलेबल है या नहीं है वो खुद आपको बता देंगे। यहाँ पर बॉक्स के अंदर भी लिखा हुआ है नेवर सेटल, बहुत हल्की सी ब्रांडिंग है। एंड सबसे पहले ये रहा फ़ोन। ओके, तो इसको दो मिनट साइड में रख देते हैं। ये वाला अगर हम लिफ्ट करते हैं तो यहाँ पर हमें वायर मिलती है एंड उसके बाद वॉप चार्ज वाला चार्जर, जो कि अभी तक इसके पॉलीथिन में पैक्ड है। जो इसके ऊपर पॉलीथिन चढ़ा होता है वो भी चढ़ा हुआ है, वो भी मैंने नहीं उतारा एंड ना ही प्रीवियस ओनर ने उतारा था। चार्जर के अंदर जो यूएसबी जैक है उसमें रेड एक्सेंट होता है, ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे, काफ़ी सटल सा एडिशन था बट अच्छा लगा। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इसके बारे में इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। एंड उसके बाद ये type A to type C cable red colour में, जो कि बहुत ब्यूटीफुल लगती है। अब इन सब चीज़ों को साइड रख देते हैं एंड एक बारी फ़ोन पर नज़र डाल लेते हैं। सो here it is, आप देख सकते हो गाइज, काफ़ी क्विक है इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर एंड uh, बहुत अमेजिंग फ़ोन लगा मुझे ये। मुझे एक्सपेक्टेड नहीं था सच बताऊँ तो कि दो साल पुराने फ़ोन से मुझे इतनी अच्छी वैल्यू मिलेगी और जो मेरा यूज़ एक्सपीरियंस है वो इतना अच्छा रहेगा, बट बहुत अमेजिंग लगा मुझे। एंड नॉट गोना लाई, ये मैंने स्किन भी काफ़ी अच्छी चढ़ा दी है। <laughs> अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा, बट मुझे सच में नहीं लगा था कि मैं इतनी परफेक्टली ये स्किन चढ़ा पाऊँगा, बट ये स्किन भी काफ़ी अच्छी है। Again shout out to capes india. अब चलते हैं इसकी gaming परफॉर्मेंस की तरफ एंड हम तीन टाइटल्स खेल के देखेंगे, Genshin Impact, Call of Duty और उसके अलावा एसफाल्ट 9। सबसे पहले एसफाल्ट 9 से शुरू करते हैं। तो डिस्प्ले में ऑलरेडी जो है वो 60 एफ पी एस वाली सेटिंग्स इनेबल्ड है एंड यहाँ पर जो विजुअल क्वालिटी है वो डिफ़ॉल्ट पर सेट है। इसको हम चेंज करके हाई क्वालिटी पर कर देते हैं एंड अब चलते हैं बैक एंड अब एक गेम खेल कर देखते हैं। कंट्रोल्स मैंने बिल्कुल सिंपल वाले रखे हुए हैं, जिसमें लेफ्ट में मुझे सिर्फ ड्रिफ्ट करने का ऑप्शन है और राइट हैंड साइड में जो है वो मुझे अपना बूस्ट यूज़ करने का ऑप्शन मिलता है। Double tap for spin, okay, ये चीज़ कोई नहीं बताई है इन्होंने इस बारी। एंड इसको जो है वो मैं बैकग्राउंड में ओपन ही रहने दूंगा। एंड अब चलते हैं दूसरी गेम की तरफ। इस गेम को अच्छे से रिकॉर्ड करने के लिए मुझे फ़ोन की ब्राइटनेस थोड़ी सी कम करनी पड़ी है एंड टिल्ट भी करना पड़ रहा है, अदरवाइज फ़ोन की स्क्रीन पूरी ब्लो अप हो रही थी। एंड अगर मैं टेम्परेचर्स की बात करूं तो उसमें भी मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही है। ओके, सो अब चलते हैं सी ओ डी की तरफ एंड इसको भी मैं बैकग्राउंड में खुला रहने देता हूँ। सो ग्राफिक्स में आप देख सकते हो ये तो वेरी हाई पर सेट है, ग्राफिक क्वालिटी, फ्रेम रेट जो है वो हाई पर सेट है। एंड यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है for better gaming experience please maximise frame rate, तो इसको मैक्स कर देते हैं। एंड डेप्थ ऑफ फील्ड जो है वो ऑफ है बाय डिफ़ॉल्ट, इसको ऑन कर देते हैं। ब्लूम को ऑन कर देते हैं, रैगडॉल को भी ऑन कर देते हैं, एंटी एलियासिंग को भी ऑन कर देते हैं एंड वाटर रिफ्लेक्शन को भी ऑन कर देते हैं। और वाटर रिफ्लेक्शन ऑन करने से एंटी एलियासिंग जो है वो अपने आप बंद हो गया for some reason. Start. Okay, मुझे मिडल ऑफ द मैच में स्पॉन किया इन्होंने।
मार देगा ये मुझे, मार देगा भाई, सारे बॉट्स है ये, वरना मैं इतना अच्छा कभी नहीं खेलता भाई। शुक्र है कैमरा पे इतना सही खेल रहा हूँ मैं, अदरवाइज मुझे लग रहा था बेइज्जती ही होगी, वरना सवाल ही पैदा नहीं होता कि इतनी किल्स लेने के बाद भी मैं मरूँ ना। ये ओ शिट। सो बस इतना ही रखते हैं। एंड आप देख सकते हो गाइस कोई फ्रेम ड्रॉप्स वगैरह कुछ नहीं फील हुए मुझे अभी तक तो। I know कि लगातार gaming से थोड़ा सा थ्रॉटलिंग हो सकती है एंड फर्क पड़ सकता है परफॉर्मेंस पे। So now back to the aerol Dishant. So I think आप लोगों को इसकी gaming performance देखने के बाद ये बिलीव हो गया होगा कि ये बिल्कुल भी बुरा डिसीजन नहीं था एक दो साल पुराने फ़ोन को खरीदना अपने gaming channel के ऊपर कंटेंट क्रिएट करने के लिए। एंड I think कि आप लोगों को मुझे Instagram पर भी जरूर फॉलो कर लेना चाहिए at IAMTECHKHURANA, क्योंकि वहां पर मैं अपने इस नए नवेले OnePlus 7T से बहुत अमेजिंग फोटोज एंड वीडियोज खींच कर डालता रहता हूँ जो कि काफ़ी फन होती हैं। सो वहाँ पर भी फॉलो कर लो एंड इस वीडियो को लाइक तो कर ही दो क्योंकि मुझे पता है तुम लोगों को बहुत अच्छी लगी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आडियोस।